यातायात पुलिस के साथ अब पुलिस थानों में भी ई चालान के लिए सौंपी गई मशीन। अजमेर एसपी ने शहर की यातायात व्यवस्था को सुधारने और यातायात नियमों को तोड़ने वाले लोगों पर सख्त कार्रवाई करने के उद्देश्य से ई चालान की व्यवस्था की है। साथ ही यातायात पुलिस जाब्ते के साथ ही पुलिस थाने को भी ई चालान के लिए ई मशीन सौंपी गई है। अजमेर एसपी ने मीडिया से बातचीत करते हुए बताया कि यातायात व्यवस्था को सुचारू करने के दौरान कई स्थानों पर चालान काटे जाते हैं, जहाँ यात्री चालान को लेकर विभिन्न समस्याएँ बताते हैं और बदसलूकी की बात भी सामने आती है। ऐसे में ई चालान मशीन के माध्यम से इन सभी समस्याओं को दूर किया जा सकेगा। उन्होंने कहा कि एमवी एक्ट के दौरान कटने वाले चालान के लिए इलेक्ट्रॉनिक मशीन पुलिसकर्मियों और अधिकारियों को सौंपी गई है। इस मशीन के माध्यम से डेबिट कार्ड से चालान हो सकेगा। साथ ही चालान करने के दौरान रिकॉर्डिंग भी की जा सकेगी और चालान तुरंत किया जा सकेगा, जिससे कि समय ना लगे। ऐसे में इस चालान व्यवस्था से यातायात पुलिस को राजस्व भी अधिक हो सकेगा।
आज नई तकनीक दी जा रही है जिला पुलिस को।
यातायात पुलिस यातायात नियमों का पालन करवाने के लिए लगाई जाती है और यातायात के दौरान, यातायात संचालन के दौरान कोई व्यक्ति, कोई वाहन चालक अगर यातायात नियमों का उल्लंघन करता है तो यातायात पुलिसकर्मी या पुलिस अधिकारी उसका चालान बनाता है। बिना कागज़ के अगर चला रहा है तो गाड़ी को जब्त भी किया जाता है। तो कई बार ऐसी स्थिति आती है कि वाहन का जो चालक है या जो स्वामी है वो हमारे पुलिसकर्मियों की कार्रवाई को गलत बताता है, उनसे बहस करने लग जाता है। कई बार ये भी शिकायत आती है कि साहब मेरा अनावश्यक समय ख़राब हो गया, इतना समय लगा दिया, काफ़ी देर हमें रोके रखा। उन विभिन्न समस्याओं से निजात दिलाने के लिए हमारी राज्य सरकार ने सभी पुलिस अधिकारियों के लिए जो एम वी कार एम वी एक्ट में कार्रवाई करने के लिए अधिकृत हैं, उनको एक ई चालानिंग मशीन उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं। उसी की पालना में आज हमने हमारे ज़िले के सभी थानाधिकारी और हमारे ट्रैफिक के जितने भी हेड कांस्टेबल एंड अबव जो अधिकारी जो एम वी एक्ट के तहत कार्रवाई करने के लिए अधिकृत हैं, उन सबको हमने एक एक ये मशीन ई चालानिंग मशीन उपलब्ध कराई है। और इस मशीन में इतनी सुविधाएँ हैं, इतने फीचर्स हैं कि इसमें एक तो तुरंत कार्रवाई होगी, दूसरा इसमें दोनों तरफ के कैमरे लगे हुए हैं, तो हमारे पुलिस अधिकारी और जो वाहन चालक के बीच में जो भी बातचीत होगी वो इसमें रिकॉर्ड होगी। कई बार ऐसे आरोप लगते हैं कि साहब मेरे साथ मिसबिहेव किया, तो वो उसमें एक तरह से पारदर्शिता रहेगी कि हमारे पुलिस अधिकारी के साथ किस तरह से पब्लिक मैन ने व्यवहार किया या पुलिसकर्मी ने पब्लिक मैन के साथ बिहेव किया, वो सारा इसमें रिकॉर्ड होगा। कई बार ये दिक्कत आती है कि मेरे पास कैश पेमेंट नहीं है, मैं चालान अपना भुगतना चाहता हूँ और मेरे पास डेबिट कार्ड है या कैश कार्ड है, तो इस मशीन में वो सुविधा भी उपलब्ध है कि आप बिना कैश के यानी अपने डेबिट कार्ड से भी इसमें पेमेंट कर सकते हैं। वो पैसा सीधा इसमें मशीन के थ्रू जमा होकर बैंक अकाउंट में चला जाएगा। इसी तरह किसी को कैश पेमेंट भी देना है तो कैश पेमेंट भी चालान की जुर्माने राशि के रूप में इस मशीन के थ्रू लिया जा सकता है, इसका फ़ोटो लेने के बाद वो भी लिया जा सकता है। तो इससे सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि इसमें अनावश्यक समय नहीं लगेगा, तुरंत चालान की जो कार्रवाई है वह तुरंत होगी और दोनों तरह की सुविधा चालान भुगतने वाले व्यक्ति को उपलब्ध होगी, चाहे वो कैश में जमा कराए, चाहे वो अपने डेबिट कार्ड के थ्रू जमा कराए। इसके साथ ही जो हमारे पुलिसकर्मियों पे, ट्रैफिक पुलिसकर्मियों पे जो आरोप लगते हैं मिसबिहेव के, वो भी इस मशीन के संचालन की वजह से वो शिकायतें आना बंद हो जाएगी, क्योंकि सारी चीज़ इसमें रिकॉर्डिंग होगी, उसका फ़ोटो भी आएगा, सारी कार्रवाई इसमें रिकॉर्डिंग होगी। तो ये ऐसी तकनीक जिसके माध्यम से यातायात नियमों की पालन करवाने के लिए बहुत त्वरित गति से कार्रवाई हो और पुलिसकर्मियों का भी अपने आत्मसम्मान बना रहे, उसके साथ वो सही ढंग से कार्रवाई करें। आम आदमी भी पुलिसकर्मियों के साथ सही ढंग से बिहेव करके और नियमों का पालन करे, उसके लिए बहुत ही उपयोगी सिद्ध होगी। और हमें पूरा विश्वास है कि हमारे अजमेर ज़िले के सभी निवासी भी इस मशीन के थ्रू कार्रवाई करवाने के लिए अपनी स्वीकृति देंगे और किसी तरह की समस्या नहीं आएगी।
कान्हा श्री रेस्टोरेंट एक बार आएंगे तो यहाँ का स्वाद नहीं भूल पाएंगे। आपकी हर सेलिब्रेशन जैसे birthday party, ring ceremony, kitty party और कॉन्फ्रेंस को हम बनाएंगे यादगार। Delicious, yummy, pure vegetarian varieties of food. Now get 10% discount for students. Kahna Shri Restaurant, A24C, A Block, near City Square Mall, Panchsheel Nagar, Ajmer. So contact 99295 90449.